हाल फिलहाल के एडिटोरियल में हम लोग बार बार ही EIA 2020 को बार बार देख रहे हैं और इससे रिलेटेड जो ड्राफ्ट है वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। इवन एक अगस्त के एडिटोरियल में भी इसको मेंशन किया गया है और इसके पहले भी एडिटोरियल में मेंशन किया गया है। तो इसके लिए आपको Environment Impact Assessment आखिर क्या होता है ये पता होना चाहिए और नए जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है उसमें क्या चेंजेस किए गए हैं और इसके अलावा क्या इशूज़ हैं वो सब भी पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग Environmental Impact Assessment जो ड्राफ्ट आया है उसको देखेंगे और सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, थोड़ी बहुत हिस्ट्री भी देख लेंगे इसके बारे में और इसके बाद फिर हम लोग इसका रैप अप करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो को विथ एन एमसीक्यू। ठीक है, तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि EIA that is Environmental Impact Assessment का डेफिनेशन क्या होता है या फिर ये क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले चीज़ हम लोग पहला पॉइंट ही देख सकते हैं यहाँ पे कि it is a process जो कि स्क्रूटनाइज करता है किसी भी प्रोजेक्ट के पोटेंशियल को कि वह किस तरह से यहाँ पे इन्वायरमेंट के ऊपर में इंपैक्ट डाल सकता है। ठीक है, इसको एक एग्जांपल के तौर पे देखते हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी एक इंडस्ट्रियलिस्ट है, अगर वो कोल का इंडस्ट्री को सेटअप करना चाहता है किसी पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है, तो यह हो गया उसका प्रोजेक्ट और इस प्रोजेक्ट को सेटअप करने के पहले उसको इन्वायरमेंटल क्लियरेंस की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे EIA यही इन्वायरमेंटल क्लियरेंस से रिलेटेड जो भी डेटा है उसको इकट्ठा करता है और यहाँ पे इसको स्क्रूटनाइज करता है, चेक करता है कि वह पर्टिकुलर जो प्रोजेक्ट है वह सही है या नहीं, उसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है एनवायरमेंट के ऊपर में। तो सेकंड पॉइंट में यही चीज़ को मेंशन किया गया है कि जो भी प्रपोज प्रोजेक्ट होता है, जैसे मैंने अभी आपको कोल, कोल का जो प्रोजेक्ट के बारे में बताया, तो इस प्रोजेक्ट के स्टार्ट होने के पहले ही हम लोग जितने भी निगेटिव एक्सटर्नैलिटीज़ होती हैं इससे रिलेटेड इसको हम लोग चेक कर लेते हैं और देखते हैं, फिर इसके बेसिस पे ही हमें आगे चल के डिसीजन लेना होता है। तो थर्ड पॉइंट में यही चीज़ मेंशन किया गया है कि जो भी यहाँ पे प्रपोज प्रोजेक्ट होता है हम लोग चेक करते हैं कि यह जो प्रोजेक्ट है यह इन्वायरमेंट के लिए फ्रेंडली है या इन्वायरमेंट के लिए यह खराब कर सकता है इन्वायरमेंट को। ठीक है, तो इसी चीज़ के बेसिस पे हम लोग उसको अप्रूवल देते हैं अगर वह प्रोजेक्ट सही होता है, और या फिर अबैंडन कर देते हैं अगर हमें लगता है कि इसका ज़्यादा इन्वायरमेंट पे इंपैक्ट पड़ने वाला है। और अगर यहाँ पे कुछ मॉडिफिकेशन करके हम लोग इस प्रोजेक्ट को आगे को बढ़ा सकते हैं तो वो मॉडिफिकेशन भी करते हैं। पर ये सारी चीज़ें जो होती हैं यह Environmental Impact Assessment के बेसिस पर ही होती हैं, तो इसलिए यह जो प्रोसेस है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, स्पेशली एक तरह का इकोलॉजिकल और यहाँ पे जो आपका इंडस्ट्रियल जो दोनों बी, दोनों बी, दोनों इंडस्ट्रीज हैं, इन दोनों के बीच में आप देख सकते हैं कि इसके एक समन्वय बनाने, एक कोऑर्डिनेशन बनाने के लिए। अब यहाँ पे आप, मतलब इन्वायरमेंट को इंडस्ट्री मत समझ जाना, मेरा कहने का ये मतलब है इंडस्ट्री का अलग अलग हो गया एक एरिया और इकोलॉजिकल इंपैक्ट अलग हो गया, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पे कोऑर्डिनेशन बनाने का काम ही यहाँ पे जो Environmental Impact Assessment है वो करता है। अब यह जो है ये एक अगस्त का एडिटोरियल है, तो इसमें यहाँ पे इन्होंने जो बैकग्राउंड है that is history को बहुत अच्छे तरीके से कवर किया है। तो मैं यहीं से आपको टॉपिक को थोड़ा पढ़ा देता हूँ हिस्ट्री से रिलेटेड, क्योंकि अगर आप कहीं और सोर्सेज से पढ़ोगे तो वहाँ पे थोड़ा, अ, टीडियस तरीके से दिया रहेगा। ठीक है, तो इसको यहीं से देख लेते हैं।
तो अब आप बॉक्स वाले एरिया पे पूरी तरीके से फोकस करिएगा और यहाँ पे ही हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो Environment Impact Assessment है या इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो अगर आप देखेंगे अराउंड द वर्ल्ड इससे रिलेटेड जो भी लेजिस्लेटिव, अ, यहाँ पे इंटरवेंशन है यह आया है नाइनटीन सिक्सटीज़, लेट नाइनटीन सिक्सटीज़ में यह स्टार्ट हुआ। और इसका काम क्या होता था, तो इसका ऑब्वियसली सेम काम होता था जो मैंने आपको डेफिनेशन में बताया कि यह जो भी प्रोजेक्ट्स होते थे उसका एनालिसिस करता था और चेक करता था कि वह उसका इन्वायरमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो हमने यहाँ पे देख लिया कि नाइनटीन सिक्सटीज़, लेट नाइनटीन सिक्सटीज़ से वर्ल्ड में इसके ऊपर लेजिस्लेशंस बनना स्टार्ट हो गए। अब ये इंडिया में कब आया ये भी हमें पता होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं इंडिया में ये 1994 के आसपास यहाँ पे इसका इंप्लीमेंटेशन जो है वो स्टार्ट हुआ। और ये किस बेसिस पे स्टार्ट हुआ, तो यहाँ पे इसका जो असेसमेंट है या इसका, इसके नॉर्म्स को बनाया गया बेसिकली एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के बेसिस पे, ठीक है। तो आपको ये भी पर्टिकुलर एक्ट को अच्छे तरीके से पता होना चाहिए या किस चीज़ से रिलेटेड है। तो इससे रिलेटेड थोड़ा बेसिक मैं आपको दे देता हूँ अभी। तो इस एक्ट का सिर्फ हम लोग ब्रीफ देखेंगे क्योंकि यह अलग से एक टॉपिक बन जाता है जिसको डिस्कस किया जा सकता है अलग से, ठीक है। तो यहाँ पे एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 आखिर है क्या, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह एक्ट है पार्लियामेंट ऑफ इंडिया का। और इसको कब बनाया गया, तो यहाँ इसको आप देख सकते हैं इसको बनाया गया भोपाल गैस ट्रेजेडी या फिर हम लोग यहाँ पे जानते हैं भोपाल डिजास्टर के तौर पर। तो इसको ही इसके वेक पे ही बनाया गया, मतलब यह पर्टिकुलर जो यह डिजास्टर है इसके होने के बाद ही इस पर्टिकुलर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को लाया गया। अब यह कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल को एक तरह से सपोर्ट करता है या फिर उसकी, उससे मदद लेता है, तो आप देख सकते हैं आर्टिकल 253 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। तो अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आर्टिकल 253 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के हेडिंग क्या है। अब आगे बढ़ते हैं, तो यह पर्टिकुलर मार्च 1986 में पास किया गया। फिर उसके बाद हम लोग देख सकते हैं यह पर्टिकुलर एक्ट 19 नवंबर 1986 को यह एक्ट हुआ, ठीक है, मतलब फोर्स में आ गया, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर एक्ट के अंतर्गत आप देखिएगा तो 26 सेक्शंस हैं और 4 चैप्टर्स हैं। अब आगे देखते हैं कि इस पर्टिकुलर एक्ट का पर्पस क्या है। मैं बहुत बड़ी पर्टिकुलर बोल रहा हूं, ठीक है, इसको नजरअंदाज करिएगा। तो यहां देख सकते हैं कि यह एक्ट बेसिकली कर रहा है क्या, तो जो United Nation Conference on Human Environment है इसके डिसीजंस को इंप्लीमेंट करने का काम करता है। अब आप फिर सोचेंगे कि या फिर United Nation Conference on Human Environment क्या है, तो यहाँ पे ही देख लेते हैं इसको। तो ये जो कॉन्फ्रेंस है देख रहे हैं आप, United Nation Conference on Human Environment, यह हुआ था स्टॉकहोम स्वीडन में और यह 1972 में हुआ था। और इसके अंतर्गत सिर्फ यही देखा गया था कि डिस्कशंस बेसिकली हुए थे, काफ़ी सारे इश्यूज थे, तो इसमें बेसिक जो डिस्कशन हुआ था वह किस तरह से ह्यूमन जो है वो एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करता है, यही चीज़ यहाँ पे डिस्क-, इसके ऊपर ही डिसीजंस को लिया गया था। तो इस एक्ट के अंतर्गत और भी क्या चीज़ें आती हैं, तो किस तरह से हम ह्यूमन एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट और इंप्रूव कर सकते हैं, साथ के साथ ह्यूमन बींग्स और अदर लिविंग, लिविंग क्रीचर्स जैसे प्लांट्स या प्रॉपर्टी हुआ तो इनको भी हम लोग हैजार्ड से बचा सकते हैं। अब यह जो एक्ट है यह अम्ब्रेला लेजिस्लेशन की तरह काम करता है, जिसमें हम लोग देख सकते हैं कि कई सारी फ्रेमवर्क जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकता है। और हम लोगों ने अभी हाल फिलहाल में अभी जो देखा है यहाँ पे जो नोटिफिकेशन आया है EIA का, वो भी इसी चीज़ के ऊपर में बेस्ड है, तो इसलिए हमें थोड़ा बैक, बैकग्राउंड पता होना जरूरी हो जाता है इस चीज़ से रिलेटेड।
तो वापस अब हम लोग हिस्ट्री पे आ जाते हैं। तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे कि 1994 में पहली बार इंडिया में इसका इंप्लीमेंटेशन देखा गया और देख सकते हैं कि इसी particular act that is environment protection act 1986 के बेसिस पर किया जाना था। अब इसके अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें उस टाइम पे आई, देख सकते हैं कई सारे सेक्टर्स जैसे mining, thermal power plant, ports, airport, atomic energy, इन सब चीज़ों को यहाँ पे इंक्लूड किया गया और इसके अंतर्गत चेक किया गया कि यह जो पर्टिकुलर जितने भी सेक्टर्स हैं इनके अंदर जो भी प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे इसका इंप्लीमेंटेशन सही तरीके से हो रहा है या नहीं और इन्वायरमेंटल क्लियरेंस इसको मिल रहा है या नहीं किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने के पहले, ठीक है। पर यहाँ पे यह जो 1994 में लाया गया नॉर्म्स, यह एक तरह से बताया गया कि इसमें काफ़ी सारे यहाँ पे कमियाँ थी, तो एक तरह से इसको फेलियर की तरह माना गया। तो इसके लिए ही हम लोग जब भी देखते हैं कि कोई भी कमियाँ होती हैं तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया जाता है। तो 2006 में फिर यहाँ पे एक नया EIA प्रोग्राम आया जिसके अंदर अंतर्गत बहुत सारे, अ, नॉर्म्स आया, नोटिफिकेशन आया एक नया वाला। तो यहाँ पे बेसिक जो पुराना वाला जो सिस्टम था उसमें यह कहा गया था कॉर्पोरेट द्वारा कि यह जो भी, अ, मतलब ग्रोथ है उसको हिंडर करने का काम कर रहा है, स्पीडी ग्रोथ को हिंडर करने का काम कर रहा है, और इसके कारण ही यहाँ पे डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच एक तरह से इंप्लीमेंट किया गया। तो डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच के लिए काफ़ी सारे चेंजेस किए गए। पहली चीज़ जो चेंज की गई वहाँ पे देख सकते हैं कि एक अप्रेजल कमेटी को बनाया गया जो कि सेंटर और स्टेट दोनों लेवल पे होगा और इसी के रिकमेंडेशन के बेसिस पर चेक किया जाएगा कि कोई भी प्रोजेक्ट जो है वो सही है या नहीं है। तो ये पहला चीज़ हो गया। दूसरा चेंज जो लिया गया यहाँ पे वह है कि यहाँ पे, अ, पब्लिक हियरिंग का एक कॉन्सेप्ट लाया गया। अब पब्लिक हियरिंग का कॉन्सेप्ट मतलब यहाँ पे जो लोग भी उस पर्टिकुलर एरिया में रह रहे होंगे उनका, उनके द्वारा उनका राय लिया जाएगा, उनके द्वारा चेक किया जाएगा कि उसका इंपैक्ट उनके ऊपर कितना पड़ने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक तरह से कम्युनिटी पार्टिसिपेशन हम लोग करवा रहे हैं, तो ये भी पॉइंट आ गया इसके अंतर्गत। और आखिरी चीज़ जो यहाँ पे की गई, यहाँ पे देख सकते हैं कि कई सारे और भी सेक्टर्स और प्रोजेक्ट्स को इसमें इंक्लूड किया गया। तो तीन चीज़ें हम लोगों ने देख ली 2006 वाले जो नोटिफिकेशन है उसके अंतर्गत। और अगर आपको पता हो अभी जब जो भी हम लोगों ने डिस्कशन किया अभी तक, तो 2006 वाले नोटिफिकेशन ही करेंटली अभी तक चल रहा है। और यहाँ पे आने वाले समय में हो सकता है कि अगर ये जो ड्राफ्ट EIA 2020 है अगर ये अप्रूव हो जाता है तो फिर ये हमारे पास नया नोटिफिकेशन होगा और ये पुराना वाला जो नोटिफिकेशन यह खत्म हो जाएगा। तो अब ड्राफ्ट नोटिफिकेशन की तरफ बढ़ने के पहले हम लोग एसेंशियल कंपोनेंट्स देख लेते हैं कि आखिर EIA के अंतर्गत क्या आता है। तो यहाँ पे आप टोटल 7 कंपोनेंट्स देख रहे होंगे, पर चूंकि ये vid-, ये जो, यह जो इमेज है ये उतना ज़्यादा अच्छे तरीके से विजिबल नहीं है तो इसको हम लोग कहीं और से पढ़ते हैं। तो ये इमेज ज़्यादा क्लियर है, तो यहाँ देख लेते हैं सातों कंपोनेंट एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहला जो कंपोनेंट होता है वह स्क्रीनिंग होता है। तो स्क्रीनिंग में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, किसी भी प्रोजेक्ट से रिलेटेड हम लोग फुल या पार्शियल इंपैक्ट असेसमेंट स्टडी को काम करते हैं, का, इसका काम करने का स्टार्ट करते हैं, ठीक है। डिटरमाइन करते हैं कि जो भी प्रोजेक्ट है इसमें फुल, अ, यहाँ पे इंपैक्ट असेसमेंट चाहिए या पार्शियल इंपैक्ट असेसमेंट चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया स्क्रीनिंग। अब आते हैं स्कोपिंग। स्कोपिंग में हम लोग क्या करते हैं कि क्या पोटेंशियल इंपैक्ट को हम लोगों को असेस करना है, इसको हम लोग देखते हैं और इससे रिलेटेड ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं यहाँ पे हम लोग चेक करते हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, मतलब क्या, कौन से कौन से इंपैक्ट को असेस करना है, स्कोपिंग में हम लोग इसी चीज़ को देखते हैं।
अब थर्ड जो आ गया यहाँ पे आप देख सकते हैं assessment and evaluation of impacts and development of alternatives. तो हम लोगों ने स्कोपिंग में क्या किया कि आखिर कौन से पोटेंशियल इंपैक्ट हो सकते हैं इसको चेक किया। फिर यहाँ पे थर्ड पॉइंट में हम लोग उन्हीं सारी चीज़ों को एक तरह से असेस करते हैं, ठीक है, प्रेडिक्ट करते हैं और आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या इन्वायरमेंटल इंपैक्ट हो सकता है जो भी प्रपोज प्रोजेक्ट है, और इससे रिलेटेड अगर ऑल्टरनेटिव्स है तो उसको भी यहाँ पे डिफाइन करने का काम कर देते हैं। तो तीसरा पॉइंट हो गया। अब चौथा पॉइंट पे आते हैं, चौथा कंपोनेंट क्या है, तो reporting the environment impact assessment और EIA रिपोर्ट। तो यहाँ पे रिपोर्ट करने का काम कर रहे हैं। तो बेसिकली हम लोग क्या करते हैं इसमें, तो हम लोग यहाँ पे एनवायरनमेंट मैनेजमेंट प्लान बनाते हैं और इससे रिलेटेड जो भी रिपोर्ट तैयार होता है इसको हम लोग बताने का काम करते हैं, ठीक है। तो चौथे पॉइंट में हो गया, बताने का काम हम लोगों ने कर दिया। अब आते हैं पांचवें कंपोनेंट पे, तो आप देख सकते हैं कि review of environmental impact statement. तो जो यहाँ पे हम लोगों ने चौथे पॉइंट पे रिपोर्ट एक तरह से तैयार किया, इसी का रिव्यू होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिव्यू कौन से कौन से बेसिस पे होता है। तो हम लोगों ने जो स्कोपिंग किया, मतलब जो पोटेंशियल इंपैक्ट्स हम लोगों ने देखा वो, और इसके अलावा यहाँ पे पब्लिक पार्टिसिपेशन आ जाता है। तो ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कि पब्लिक से भी रिव्यू कराया जाता है कि क्या ये जो इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट है यह किया गया है सही है या नहीं है। तो पांचवें पॉइंट तक हम लोग रिव्यू तक पहुंच गए। अब छठे पॉइंट पे आते हैं। तो छठे पॉइंट पे फाइनली जब छठे पॉइंट पे हम लोग आ जाते हैं तो यहाँ पे डिसीजन मेकिंग होता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि प्रोजेक्ट को अप्रूव करना है या नहीं करना है, या इससे रिलेटेड जो भी हमें मॉडिफिकेशन करना है उसको यहाँ पे किया जाता है। तो छठे पॉइंट पे फाइनली डिसीजन मेकिंग हो गया। और सातवें पॉइंट पे अब हम लोग आते हैं, तो सातवें पॉइंट पे क्या होगा, तो ऑब्वियसली हम लोगों ने जो भी डिसीजन मेकिंग कर लिया इसका मॉनिटरिंग किया जाएगा, इसका चेक किया जाएगा कि कंप्लायंस हो रहा है नहीं इस इन्फोर्समेंट से रिलेटेड, और साथ के साथ इन्वायरमेंटल ऑडिटिंग की जाएगी। तो मेरे ख्याल से आपको सातों पॉइंट समझ में आ गए होंगे किस तरह से स्टेप बाय स्टेप यह हुआ होता है। और आप लोग ब-, आगे चल के ऑफिसर बनेंगे तो ऑब्वियसली आपको यह पर्टिकुलर जो Environmental Impact Assessment है यह पता होना चाहिए, यह बहुत ही बेसिक चीज़ है। तो जैसा कि हम लोगों ने 2006 वाला नोटिफिकेशन देख लिया EIA का कि उसका कामकाजी कैसा होने वाला है और उसके अंदर कंपोनेंट्स क्या हैं, ठीक है। पर यहाँ पे वही बात आ जाती है कि ये जो EIA नोटिफिकेशन है इसके ऊपर भी बहुत सारा बोला गया 2006 वाला कि उसमें भी काफ़ी सारे शॉर्टकमिंग्स हैं। तो उन सारे शॉर्टकमिंग्स को क-, एक तरह से कवर करने के लिए ही यहाँ पे जो नया ड्राफ्ट EIA नोटिफिकेशन 2020 लाया गया है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड पहले हम लोग हाईलाइट्स देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे इशूज़ को देख लेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो Environmental Impact Assessment Notification है 2020 वाला, तो इसमें क्या-क्या चेंजेस लाए गए हैं इसको देख सकते हैं। सबसे पहली चीज़ कि इसका काम क्या होगा, तो यह बेसिकली प्रपोज कर रहा है सर्टेन कंडीशंस और थ्रेशोल्ड्स को जो कि नए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में एक तरह से इंप्लीमेंट किया जाएगा, और साथ के साथ यहाँ पे जो भी मॉडर्नाइजेशन हो रहा है इसमें भी इसका एक्सपेंशन किया जाएगा, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये हो गई। अब यहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स इंक्लूड होंगे ये ध्यान में होना चाहिए कि dams, mines, airport, airports, highways, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। अब यहाँ पे आते हैं कि की फीचर्स क्या-क्या है। तो यहाँ पे तीन हेडिंग में ही इन्होंने बताया हुआ है, categorisation of projects and activities, exemptions और वायलेशंस।
तो कैटेगराइजेशन पे एक बार आ जाते हैं। तो यहाँ पे जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स होंगे और एक्टिविटीज़ होंगे, यहाँ पे इनको तीन बेस, तीन ब्रॉड कैटेगरीज में एक तरह से बांट दिया जाएगा। और ये जो कैटेगरीज का डेफिनेशन होगा, मतलब अलग-अलग करना होगा, ये कौन से बेसिस पे होगा, तो potential social and environmental impact के बेसिस पे इसको एक तरह से बांट दिया जाएगा। फिर आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे इनको प्रायर, प्रायर एनवायरमेंटल क्लियरेंस चाहिए होगा from the concerned regulatory authority before commencement of any construction, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान होना चाहिए। पर यहाँ पे एक और चीज़ आ जाती है जो इशू है, जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि पोस्ट फैक्टो यहाँ पे जो एक तरह से क्लियरेंस है वो उसका भी क्या मतलब होता है, वो हम लोग इशूज़ में देखेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है एग्जेम्पशन से रिलेटेड। तो 2006 वाला जो नोटिफिकेशन है उसमें यहाँ पे ब-, ब-, इन्होंने पब्लिक कंसल्टेशन को एक तरह से अच्छे तरीके से डिफाइन किया हुआ है और ये हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस भी कर लिया है। पर यहाँ पे जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन नया वाला है इसमें कुछ एक प्रोजेक्ट्स ऐसे होंगे जो यहाँ पे पब्लिक, अ, कंसल्टेशन से इसको एग्जेम्प्ट कर दिया गया है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि building, construction and area development projects, inland waterways, expansion और widening of national highways, modernisation of irrigation projects, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सबको एग्जेम्प्ट कर दिया गया है पब्लिक कंसल्टेशन से, ठीक है। तो यहाँ पे आगे इशूज में हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे। फिर आते हैं यहाँ पे वायलेशंस के ऊपर में। तो यहाँ पे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन ने चार तरीके से यहाँ पे four ways, uh, for cognizance of environmental violation को एक तरह से डिफाइन किया है, ठीक है। तो ये कौन से कौन से हैं इसको देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन ऑफ प्रोजेक्ट प्रमोटर, तो ये हो गया पहला वायलेशन। दूसरा हो गया reporting by any government authority. फिर तीसरा हो गया यहाँ पे found during the appraisal, uh, appraisal by appraisal committee. तो हम लोगों ने 2006 वाले में जब पढ़ रहा था तो उस, उस टाइम पे हम लोगों ने देखा था कि अप्रेजल कमेटी बनाई गई थी जिसका काम होता था रिकमेंडेशन को देना। तो यही चीज़ है कि यहाँ पे भी हो गया तीसरा पॉइंट। और चौथा पॉइंट है कि कोई भी ऐसी वायलेशन जो कि यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसेसिंग के टाइम पर जब रेगुलेटरी अथॉरिटी कर रहा हो तब पता चले, ठीक है। तो चार वायलेशंस को हम लोगों ने देख लिया। तो की फीचर्स आपको एटलीस्ट जो भी प्रपोज्ड नोटिफिकेशन है इसका हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग मेन चीज पे आते हैं कि आखिर यह जो पर्टिकुलर, अ, नोटिफिकेशन है इसमें इश्यूज क्या हैं और इसको काफी ज्यादा अच्छे तरीके से देखना होगा। तो जो इश्यूज है इसको मैंने एक दो जगह से इकट्ठा करके फिर यहाँ पे बनाया है, तो आपको एक ही जगह पे कंसोलिडेटेड फॉर्म में मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि issues pertaining to draft EIA notification. तो सबसे पहली चीज जो मैंने आपको बताया था वहां पे भी कि पोस्ट फैक्टो अप्रूवल की बात जो हो रही थी वहां पे भी इन्होंने बताया था कि किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट होने के पहले यहाँ पे EIA के थ्रू यहाँ पे चाहिए होता है क्लियरेंस, ठीक है। तो इसके बारे में ही यहाँ पे एक इशू आ गया हुआ है और वो इशू क्या है, तो जो नया ड्राफ्ट है इसमें पोस्ट फैक्टो अप्रूवल दिया जा रहा है प्रोजेक्ट्स को। अब पोस्ट फैक्टो अप्रूवल का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे क्लियरेंसेस मिल जाएगा उन सारे प्रोजेक्ट्स को भी जो अंडर कंस्ट्रक्शन है या रनिंग फेज में भी है। कहने का मतलब हुआ कि अगर कोई प्रोजेक्ट है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो गया हुआ है, ठीक है, तो वो स्टार्ट हो सकता है और काम कर सकता है without without securing any environmental clearance, ठीक है। तो ये बहुत पॉइंट अच्छा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा।
तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी प्रोजेक्ट बिना क्लियरेंस के स्टार्ट हो रही है तो उसका इन्वायरमेंटल डैमेज जो है वो असेसमेंट तो हो नहीं पाया ना कि कितना कितना वो डैमेज कर सकता है। और मान लेते हैं कि अगर उस पर्टिकुलर चीज़ प्रोजेक्ट को अगर यहाँ पे असेसमेंट का या क्लियरेंस मिलने में अगर एक महीना या एक साल लग जाता है तो उस केस में एक साल तक तो वो इन्वायरमेंट को डैमेज कर देगा। तो इस कारण से यहाँ पे ये जो वेवर दिया गया है ये थोड़ा इशू बन गया हुआ है सभी के सामने में, क्योंकि पहले क्या हुआ करता था, पहले जब तक क्लियरेंस नहीं मिलता था तब तक किसी भी प्रोजेक्ट को स्टार्ट नहीं हुए होने दिया जाता था। पर अब क्या हो गया है कि प्रोजेक्ट स्टार्ट हो सकता है विदाउट इन्वायरमेंट क्लियरेंस। तो ये भी एक मतलब एक बड़ा इशू के बन के सामने आ गया हुआ है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पे। तो सेकंड पॉइंट पे मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया था कि पब्लिक कंसल्टेशन प्रोसेस में भी किस तरह से चेंजेस लाया गया है। तो हम लोगों ने आपको अभी बताया है, मैंने आपको पढ़ के बता दिया था वहां पे ही कि कुछ एक यहाँ पे प्रोजेक्ट्स है, सर्टेन प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे पब्लिक हियरिंग या पब्लिक कंसल्टेशन से बाहर कर दिया गया है, और मैंने आपको वहां पे ही समझा दिया था कि कौन से कौन से हैं। इसके अलावा कुछ एक और चेंजेस किए गए हैं। तो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं कि पब्लिक हियरिंग से रिलेटेड जो टाइम पीरियड है उसको घटा दिया गया है। पहले ये तीस दिन हुआ करता था, इसको बाद में घटाकर ट्वेंटी डेज कर दिया गया है। और यहाँ पे वही है कि पब्लिक के पास अब कम समय होगा अपने रिस्पॉन्सेज को सबमिट करने के लिए। तो जब हम लोगों ने छठा वाला कंपोनेंट देखा था, ठीक है, तो छठे वाले कंपोनेंट के टाइम पे ही मैंने आपको समझा, पांचवें वाले कंपोनेंट के टाइम पे समझाया था मैंने आपको कि किस तरह से वहां पे पब्लिक का पार्टिसिपेशन हो जाता है, ठीक है। छठा था, सॉरी, डिसीजन मेकिंग वाला पार्ट जो छठा छठा था, तो उस पॉइंट पे ही हम लोगों ने देखा था कि वहां पे कैसे आ जाता है पब्लिक का पार्ट जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो इस कारण से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक तरह से कर्टेल डाउन किया जा रहा है जो पब्लिक का कंसल्टेशन का तरीका है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे आप देखिएगा, तो यहाँ पे पब्लिक कंसल्टेशन हियरिंग का जो पॉइंट मतलब यहाँ पे पीरियड है उसको भी यहाँ पे शॉर्टन कर दिया गया है और इसको मैक्सिमम फोर्टी डेज कर दिया गया है। तो ये भी आप चीज़ देख सकते हैं कि किस तरह से पब्लिक कंसल्टेशन प्रोसेस को एक तरह से इंपैक्ट किया जा रहा है ड्राफ्ट नोटिफिकेशन के थ्रू। इसके बाद इन्वायरमेंटल क्लियरेंस से रिलेटेड भी यहाँ पे कुछ एक चेंजेस किए गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि इन्वायरमेंटल क्लियरेंस जो भी माइनिंग प्रोजेक्ट का होगा तो इसकी वैलिडिटी को भी इंक्रीज कर दिया गया है। आप देख सकते हैं कि पहले प्रेजेंट सिनेरियो में ये तीस ईयर्स हुआ करता है, पर अब इसको बढ़ा के पचास साल कर दिया गया है। तो आप देख, हम लोग यह ऑलरेडी जानते हैं कि माइनिंग टाइप के प्रोजेक्ट से इन्वायरमेंट के ऊपर में काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है, पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तो यह वैलिडिटी को इंक्रीज कर दे रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रिवर वैली प्रोजेक्ट्स का भी यहाँ पे अभी दस साल है, तो दस साल को यहाँ पे इसकी वैलिडिटी को भी इंक्रीज करके पंद्रह साल करने की काम कर दिया गया है। और इसके अलावा आप देख सकते हैं कि इससे क्या कंसर्न आता है, तो कंसर्न ये आता है कि एक तरह का रिस्क हो जा रहा है हमारे इन्वायरमेंट के ऊपर में, जो कि इरिवर्सिबल होगा। साथ के साथ यहाँ पे सोशल और हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेज भी हो सकते हैं इन सारे प्रोजेक्ट्स के लिए, और हो सकता है कि लॉन्ग लॉन्ग टाइम पे यहाँ पे जो भी चेंजेस हैं वो हो सकता है कि अननोटिस चले जाएँ। तो इस कारण से ये वैलिडिटी इंक्रीज करना भी एक बड़ा इशू बन के सामने आया है। अब आते हैं यहाँ पे कंप्लायंस रिपोर्ट इशू। तो हम लोगों ने ऑलरेडी देखा था कि वहां पे रिपोर्ट देने की भी बात कही गई थी, कंपोनेंट में यह एक पार्ट है, ठीक है। तो दो हज़ार छह का नोटिफिकेशन देखिएगा तो दो हज़ार छह के नोटिफिकेशन के हिसाब से जो भी प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट्स हैं उनको छह, हर छह महीने में यहाँ पे रिपोर्ट को सबमिट करना होता था, ठीक है। और साथ के साथ उनको शो करना पड़ता था कि जो भी यहाँ पे एक्टिविटीज वो कैरी आउट कर रहे हैं वो परमिशन के अंतर्गत हो रहा है या नहीं।
परमिशन जैसा दिया गया उसके अंतर्गत हो रहा है या नहीं, ठीक है। अब नया जो ड्राफ्ट है, नया ड्राफ्ट में क्या चेंजेस किया गया है इनको, इनके द्वारा, तो जो भी प्रमोटर होंगे उनको अब एक साल, मतलब एक साल में एक बार ही सबमिट करना होगा, ठीक है। पहले दो बार ही होता था, अब एक बार ही हो गया है। तो अब यहाँ पे भी देख सकते हैं ये भी एक इशू बन के आ गया है। और आखिरी पॉइंट आप इशू का देखिएगा तो यहाँ पे हो रहा है कि किस तरह से EIA प्रोसेस को बाईपास किया जा रहा है। अब बाईपास करने का भी हम लोग देख सकते हैं कि कैसे है। तो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन में अगर आप देखिएगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक तरह से पावर ले लिया है अपने हाथ में कि प्रोजेक्ट कैटेगराइजेशन का, और प्रोजेक्ट कैटेगराइजेशन कुछ एक वो कर सकते हैं, उनको बोल सकते हैं कि वो स्ट्रैटेजिक होगा, और जो भी प्रोजेक्ट को अगर स्ट्रैटेजिक कंसिडर कर लिया जाएगा तो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन के हिसाब से आप देख सकते हैं कि इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आएगा, पब्लिक डोमेन में नहीं आएगा। तो अगर पब्लिक डोमेन में आएगा ही नहीं इस, इससे रिलेटेड, तो ऑब्वियसली उसके ऊपर में पब्लिक कंसल्टेशन भी नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो किस तरह से EIA प्रोसेस को बाईपास किया जा रहा है ये भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मैंने पांच इश्यूज बताए हैं, ये पांचों इश्यूज को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है। तो अब आते हैं आखिर आगे की राह क्या होगी, Way फॉरवर्ड क्या होगा। तो Way फॉरवर्ड में सबसे पहली चीज़ हम लोग देखेंगे कि ऐसा नहीं है कि ये जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है इसमें सारे इश्यूज ही भरे पड़े हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्होंने चेंजेस जो किया है गवर्नमेंट ने, ये भी इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं क्या। तो यहाँ पे कई सारे सेवरल टर्म्स हैं जो कि EIA से रिलेटेड हैं, उसका डेफिनेशन प्रोवाइड किया गया है ड्राफ्ट नोटिफिकेशन में। अब यह कैसे इंपॉर्टेंट और सही हो सकता है, तो यह हमारे लिए बेनिफिशियल इस सेंस में हो सकता है कि जो भी EIA रूल्स हैं इनको कंसोलिडेट करने का यह काम करेगा, और साथ के साथ जो भी एम्बिग्यूटीज एग्जिस्ट करती हैं प्रेजेंट लॉ में इसको भी एलिविएट करने का काम करेगा, खत्म करने का काम करेगा, ठीक है। तो अब आते हैं आखिर कैसे हम लोग जो भी प्रॉब्लम्स है, जो भी इश्यूज हम लोगों ने देखा है, इसको क्या करना चाहिए जिससे सभी चीज़ें जो है वापस से नॉर्मल हो जाए। और हमारे लिए अगर देखा जाए तो यह जो ड्राफ्ट नोटिफिकेशन है इसमें इश्यूज कम और यहाँ पे बेनिफिट्स ज़्यादा हों। तो पहला स्टेप यहाँ पे वही हो जाएगा कि जो पब्लिक कंसल्टेशन का जो पीरियड है, टाइम पीरियड है, इसको रिड्यूस किया गया है, इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। और यहाँ पे इंश्योर करना होगा कि जो भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन का एक्सेस है वो जल्दी हो, और साथ के साथ यहाँ पे जो अवेयरनेस है रिगार्डिंग पब्लिक हियरिंग और उसका इंपैक्ट, ये भी एक तरह से फैलाया जाए और बताया जाए, ठीक है। तभी जाके पब्लिक का पार्टिसिपेशन और भी ज़्यादा बढ़ेगा। अब आप मान लेते हैं कि तीस दिन से भले आपने ट्वेंटी डेज कर लिया, पर यहाँ पे अगर इन्फॉर्मेशन का एक्सेसिबिलिटी फास्ट कर देते हैं और साथ के साथ अवेयरनेस क्रिएट कर देते हैं, तो ट्वेंटी डेज के अंदर में ही यहाँ पे पब्लिक हियरिंग जो है वो हो पाएगा और पब्लिक कंसल्टेशन भी हो पाएगा, ठीक है। सेकेंड पॉइंट हम लोग जानते हैं कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को इंप्रूव करने की कोशिश कर रही है हमारे कंट्री में। तो यहाँ पे गवर्नमेंट क्या स्टेप ले सकती है, तो यह जो एवरेज डिले है इन ग्रांटिंग इन्वायरमेंटल क्लियरेंस, देख सकते हैं कि दो सौ अड़तीस अड़तीस दिन है, टू थर्टी एट डेज है, तो इसको भी कम करने की जरूरत है। और इसके लिए करना क्या पड़ेगा, तो जितने भी ब्यूरोक्रेटिक डिलेज और कॉम्प्लेक्स लॉज हैं उसको यहाँ पे एक तरह से इंप्रूव करना पड़ेगा और उसमें चेंजेस लाने की जरूरत है। और आखिरी पॉइंट क्या है, तो आखिरी पॉइंट हम लोग जानते हैं कि हमारा जो गवर्नमेंट है वो अभी तक फॉलो करती आई है grow now and sustain later वाली पॉलिसी, तो अब इससे मूव करना पड़ेगा और यह बहुत ही ज़्यादा डेंजरस हो सकता है आने वाले सिचुएशन में। तो हमें क्या है, तो हमें मूव करना पड़ेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट है और उसको फॉलो करके ही आगे बढ़ना होगा, क्योंकि हमें इन्वायरमेंट को भी बचाना है, क्योंकि इन्वायरमेंट नहीं रहेगी तो हम नहीं रहेंगे।
और आखिरी जो पॉइंट इन्होंने बहुत अच्छा मेंशन किया है कि जिस तरह से हम लोग Environmental Impact Assessment करते हैं उसी तरह से सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट करने की भी ज़रूरत है, जिससे हम लोग एक सस्टेनेबल फ्यूचर बना पाएँ, एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर पाएँ। और यह ट्रू सेंस में तभी हो पाएगा जब हमारे पास एक सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट होगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको यह जो पर्टिकुलर टॉपिक है अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। हम लोगों ने सारा कुछ डिस्कस किया है, EIA से रिलेटेड कंपोनेंट्स देख लिए, Way Forward देख लिया, इशूज़ देख लिए नए ड्राफ्ट में, इसकी हिस्ट्री देख ली। तो मेरे ख्याल से आपको यह टॉपिक अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो चलिए अब इस पे एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन जिसको मैं पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन है आपका consider the following statements regarding draft EIA 2020। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है it has increased validity of the environmental, environment clearances for mining projects और it has been increased from 30 to 50 years, पर यहाँ पे सिर्फ इसके लिए किया गया है। ये पहला स्टेटमेंट हो गया। और दूसरा स्टेटमेंट है the new draft requires the promoters to submit a report only once every year, ठीक है। इन दोनों स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। तो चलिए अब इस वीडियो को रैप अप करते हैं। तो हमने EIA के बारे में सारा डिटेल में देख लिया है, ए टू जेड चीज़ें देखी हैं हम लोगों ने, इसका हिस्ट्री भी देखा, हम लोगों ने इसका सारा डिटेल्स देखा रिगार्डिंग कंपोनेंट्स, और इसके बाद हम लोगों ने ड्राफ्ट में जो इश्यूज हैं, ड्राफ्ट के जो हाईलाइट्स हैं उसको भी कवर कर लिया। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है Way Forward, Way Forward को भी हम लोगों ने देखा है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और आप कमेंट सेक्शन में प्लीज़ हमें बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और, और अपना फीडबैक भी ज़रूर दें, ठीक है। और साथ के साथ जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उसका भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर आंसर करें। तो चलिए अब इस वीडियो को रैप अप करते हैं। So thank you so much for watching.